लेकिन महागठबंधन में और भी लीडर्स हैं जो बिहार को लीड कर सकते हैं।
जी।
पर्सनली हम चाहेंगे कि वो हमारे नेता हैं, इसलिए वो बने। चाहे JDU हो या BJP हो, इन लोगों को शुरू से ही सिर्फ और सिर्फ चुनाव से मतलब रहता है, जनता से कोई मतलब नहीं रहता।
जी। जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव सिटी, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। महागठबंधन में उपेंद्र कुशवाहा का कद क्या है और कहां तक उपेंद्र कुशवाहा महागठबंधन को ले जाएंगे? क्या बिहार विधानसभा चुनाव तक उपेंद्र कुशवाहा महागठबंधन में रहेंगे या फिर उपेंद्र कुशवाहा भी दूसरे रास्ते पे जाने को तैयार होंगे? हमारे साथ हैं रालोसपा के युवा नेता आकाश, जिनसे जानेंगे कि उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के महागठबंधन में जो चल रही है कि कांग्रेस उपेंद्र कुशवाहा को आगे करना चाहती है मुख्यमंत्री पद के लिए। जिस तरीके से खबरें जो आ रही है कि उपेंद्र कुशवाहा मुख्यमंत्री के दावेदार हो रहे हैं महागठबंधन में लेकर के, क्या कुछ चल रही है अभी उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के महागठबंधन में?
जो जो मोटे तौर पे आपके सवाल का मतलब है, उसका जवाब ये है कि हमारे देश में जो डेमोक्रेटिक व्यवस्था है, उसमें यदि स्टेट में चुनाव होता है तो जनता एमएलएज़ को वोट दे के चुनती है और एमएलएज़ चीफ मिनिस्टर को चुनते हैं।
जी। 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 तो नहीं, लेकिन क्या उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के रालोसपा तैयार है कि मुख्यमंत्री का अगर दायित्व दिया जाता है तो उसे निभाने के लिए तैयार हैं उपेंद्र कुशवाहा?
हम क्यों नहीं तैयार रहेंगे, हम तो चाहेंगे कि वो बने। RLSP का हर एक लीडर, हर एक वर्कर यही चाहेगा। और जहाँ तक योग्यता का सवाल है, उनमें हर हर वो चीज़ मौजूद है कि वो बिहार को लीड कर सकें।
जी।
लेकिन महागठबंधन में और भी लीडर्स हैं जो बिहार को लीड कर सकते हैं।
जी।
पर्सनली हम चाहेंगे कि वो हमारे नेता हैं, इसलिए वो बने।
उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के।
बिल्कुल
लेकिन महागठबंधन में जो सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी, उनके तरफ से लगातार ये कहा जाता है कि महागठबंधन का नेतृत्व आरजेडी ही करेगी विधानसभा चुनाव में।
जी, हर पार्टी को अधिकार है अपने बारे में बोलने का, उनकी राय हो सकती है।
जी। बिहार में जिस तरीके से कोरोना एक तरफ बढ़ रही है, दूसरी तरफ बाढ़ की समस्या जो सामने आ रही है, लेकिन विधानसभा चुनाव को लेकर के जदयू लगातार तैयारी कर रही है, क्या समय पे चुनाव होनी चाहिए?
चाहे JDU हो या BJP हो, इन लोगों को शुरू से ही सिर्फ और सिर्फ चुनाव से मतलब रहता है, जनता से कोई मतलब नहीं रहता।
जी। जी।
मैंने कई बार इंटरव्यूज़ में कहा है और अभी भी आप देखिए कि सबसे कम टेस्टिंग अगर कहीं हुई है बड़े राज्य में तो बिहार में हुई है। एक करोड़ से ज़्यादा, एक करोड़ पंद्रह लाख के आसपास टेस्टिंग भारत में हो गई, लेकिन बिहार में अभी तक तीन लाख भी नहीं हुआ।
जी।
अगर आप ज़िले लेवल पे जाइएगा तो दिन भर में सवा सौ, डेढ़ सौ टेस्ट एक ज़िले में हो रहे हैं, जो कि बहुत
लेकिन मुख्यमंत्री का कहना है कि देश के सबसे बेहतर अगर दर कहीं है मरीजों के ठीक होने की तो बिहार में है।
नहीं, मुख्यमंत्री जो बोलना चाहें वो बोल सकते हैं, लेकिन जब तक आप टेस्ट नहीं करिएगा तो आपको पता कैसे चलेगा कितने लोगों को कोरोना हुआ है और कितने लोग कोरोना से मर रहे हैं या ठीक हो रहे हैं। तो सबसे पहला तो टेस्ट ज़रूरी है।
जी।
ये तो सबसे आसान चीज़ है कि टेस्ट ही आप मत करिए, लोगों को मर जाने दीजिए, इनको कोई लगाव नहीं है जनता से। आप कल परसों से आप देख रहे हैं, आप भी देख रहे होइएगा, टीवी पे आ रहा है कि उनके परिवार के सदस्यों को जब कोरोना हो गया, चीफ मिनिस्टर के आवास में घुस गया, तो उन्होंने अस्पताल वहीं अपने घर में बनवा दिया अपने परिजनों के लिए।
जी। जी।
और जहाँ तक जनता का सवाल है उसको छोड़ दिया है रोड पे मरने मरने के लिए कोरोना से, बाढ़ के, बाढ़ में डूब के लोग मर जाएं बिहार में, उनको फ़र्क नहीं पड़ता। कितना छीछा लेदर हुआ था बिहार का पिछले मानसून में, जब पटना में, वैसे तो सीमांचल में हर साल बाढ़ आती है, लेकिन पटना में लोगों के घर में पानी घुस गया था, मेरे घर में भी घुस गया था।
जी।
लेकिन उसके बाद भी जो व्यवस्था थी उसमें सुधार का कोई काम नहीं हुआ है। और जब भी जब भी चुनाव हो, हम तो चाहेंगे कि चुनाव लेट हो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हमको बिहार की जनता का ज़्यादा चिंता है, ना कि किसी चुनाव का।
आप ही लोग के सुर में अब चिराग पासवान भी सुर में सुर मिला रहे हैं कि समय पे अभी जिस तरीके से कोरोना की महामारी चल रही है पूरे देश भर में, चुनाव समय पे ना हो, आगे की डेट तय की जाए। क्या लग रहा है कि महागठबंधन की तरफ चिराग पासवान रुख कर सकते हैं?
ये तो वो आपको बता सकते हैं, लेकिन अगर आए तो स्वागत है। सही
आप लोग तो, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वो भी युवा हैं, आप लोग के महागठबंधन में काफ़ी दल युवा हैं, क्या आने से महागठबंधन में खींचतान नहीं बढ़ेगी?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम लोगों के लिए बिहार और बिहार का विकास सर्वप्रिय है, इसलिए हम अगर कोई आना चाहे हमारे साथ तो हम बिल्कुल उसका स्वागत करेंगे। और गठबंधन में की जो संस्कृति है वो ये है कि हम लोग पूरे गठबंधन को एक परिवार मानते हैं और सबको उचित स्नेह और सम्मान देके आगे बढ़ने का काम करते हैं बिहार हेतु।
जी।
लेकिन एनडीए में ये सब चलते रहता है, किसी को कोई इज्जत नहीं मिलती। आप देखते रही रहते हैं कैसे लोग वहाँ आपस में लड़ते हैं। तो अगर कोई आना चाहे, चाहे चिराग पासवान जी हो या कोई भी हो, उसका स्वागत है।
चलिए शुक्रिया, थैंक यू सर.
बहुत धन्यवाद, थैंक यू.